नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों, एक कहावत आपने सुनी होगी कि everything is fair in love and war, यानी कि प्यार में सब कुछ जायज़ होता है, प्यार और जंग में सब कुछ जायज़ होता है। दोस्तों, ठीक इसी को साबित किया है शबनम ने। शबनम ने आखिरी बयान में कहा है अपने कि उसे कोई पछतावा नहीं है उसने जो काम किया है, क्योंकि मैं बता दूं आपको कि शबनम का अभी जो लेटेस्ट बयान है वो साफ-साफ वो पलट गई है कि उसने कत्ल किया है या उसने किसी को मारा है, वो साफ-साफ पलट गई। उसने अब अभी जो है अब वो कह रही है कि उसे फंसाया गया है। जैसा कि आप लोग जानते हो कि अभी shabnam case में शबनम की दया याचिका जो है वो राष्ट्रपति के पास मतलब कह सकते हैं पड़ी हुई है, यानी राष्ट्रपति ने अभी तक ना एक्सेप्ट किया है और ना ही रिजेक्ट किया है। तो अब एक्सेप्ट और रिजेक्ट के बीच में जो अंतर होता है और कोर्ट के जो डेथ वारंट के बीच इशू जब होगा उसका जो अंतर होता है वो बस जो है कुछ दिनों का है, और शबनम की जानें जो है वो बस कुछ दिन के लिए बची हुई है। तो ये देखना काफ़ी अहम हो जाता है कि इस बीच शबनम क्या-क्या करती है, सलीम क्या-क्या करता है, क्योंकि सलीम ने अभी तक जो दया याचिका दायर नहीं किया है। उसे पता है कानून जो उसके वकील है या कह सकते हैं कि जो कानून जानकार है उसको पता है कि अगर एक साथ दया याचिका करेंगे और एक साथ ही रिजेक्ट हो जाएगा तो एक साथ ही डेथ वारंट इशू हो जाएगा। अब जो है वो अब ये होगा कि शबनम की दया याचिका रिजेक्ट होगी तब सलीम दया याचिका डालेगा। इस बीच जो टाइम मिलता है वो टाइम दोनों को मिलेगा साथ साथ। तो दोस्तों, ये तो थोड़ी सी कह सकते हैं कि एक कानून में जो कमी है उसको फ़ायदा उठाया जाता है। ये इस तरह के आरोपी जो होते हैं, आपने कई सारे केस में देखे होंगे, निर्भया के केसों में देखे होंगे, चारों आरोपी ने किस तरह से एक एक करके दया याचिका डाला था चारों आरोपी में, जिसमें काफ़ी ज़्यादा समय भी गया था। तो इस बीच अभी फ़िलहाल ब्रेकिंग न्यूज़ यही है कि शबनम को कोई पछतावा नहीं है उसके ये जो काम किया है उससे उसको कोई मतलब कह सकते हैं कि सिकन नहीं है आंखों में। उसे लगता है कि उसने जो किया था वो बिल्कुल ही सही किया था, उसे लगता है कि उसने प्यार के लिए किया था और ये बिल्कुल ही सही है। तो मैं एक बात पूछना चाहूँगा आप लोगों से, आप हमारे परिवार हो, फैमिली हो, तो मैं आप लोगों से पूछना चाहूँगा, और आपको पता है कि मैं मतलब जो भी केस होता है उसको बड़ी बारीकी से कोशिश करता हूँ कि आप लोगों तक पहुँचाने की, आप लोगों तक जानकारी पहुँचाने की, और आप लोग भी हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताते हो। अगर मेरे में कुछ कमी होती है तो आप भी कमेंट करके ज़रूर बताते हो कि आपको आपका ये लाइन सही नहीं है, आपका ये लाइन गलत है, और साथ ही आप अगर इसमें और कुछ ऐड कर देते तो और भी अच्छा होता है। तो मुझे ये अच्छा लगता है, मुझे सुनने में अच्छा लगता है कि आप लोग मुझे करेक्ट करते हो ताकि मैं बेहतर कर सकूं और भी अच्छी से और भी वीडियो बना सकूं। तो मैं आपसे बस एक बात जानना चाहूँगा, जो कि आप मेरे परिवार हो, फैमिली हो, अब यूट्यूब फैमिली अब काफ़ी बड़ी हो चुकी है और बहुत ही जल्द हम लोग एक लाख क्रॉस करेंगे सब्सक्राइबर, यानी एक लाख यूट्यूब फैमिली होने वाला है अब हम लोगों का। दोस्तों, मैं बस यही जानना चाहूँगा कि क्या शबनम ने जो किया, मान लेते हैं कि शबनम ने जो कह रही है कि पहली जो बयान था उसमें कहा था कि उसने किया, मान लेते हैं उसने किया, तो क्या ये सही किया था? क्या प्यार के लिए वो जो की थी, वो इतना बड़ा जो घटना को अंजाम दिया था कि क्या ये सही था? ये मैं आपसे जस्ट एक कह सकते हैं कि एक सवाल पूछ रहा हूँ, तो इसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और ये भी बताना कि बहुत सारे लोग, मैं जब वीडियो अपलोड करता हूँ उसके बाद जो कमेंट आते हैं उसमें मैं पढ़ता हूँ कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि सीबीआई जांच होनी चाहिए। तो क्या लगता है आपको कि शबनम नहीं किया है? जो सीबीआई जांच के लिए जो कह रहे हैं वो लोग क्या जानते हैं, वो लोग क्या चाहते हैं कि मतलब शबनम बेगुनाह है, उसने नहीं किया, उसे फंसाया गया है? ये भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर देना। हो सकता है कि मैं एक वीडियो बनाऊं कि जिसमें आप लोगों से सिर्फ राय जानना चाहूँगा कि शबनम ने जो किया है या नहीं किया है, शबनम ने जो घटना का नाम दिया है, शबनम बेगुनाह है या गुनहगार है। बस इसी के लेकर एक वीडियो मैं बनाने वाला हूँ, कोशिश करूँगा बनाने की, देखता हूँ कब बना सकूं, लेकिन फ़िलहाल इसका जवाब आप हमें ज़रूर दीजिएगा वीडियो के माध्यम से, कमेंट के माध्यम से। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो भी आपको अच्छा लगा तो एक LIKE कर देना, साथ ही चैनल पे आप नए हो तो SUBSCRIBE करना मत भूलना, बेल की घंटी जो बजा देना ताकि आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।